नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सीएम हेमंत ने प्रधानमंत्री की योजना को दी मंजूरी, 11 जिलों को होगा फायदा। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने गुरुवार को प्रधानमंत्री की एक बड़ी योजना को मंजूरी दे दी है। इसके तहत राज्य के आदिम जनजाति बहुल क्षेत्र में इक्यानवे नए आंगनबाड़ी केंद्र खुलेंगे। प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान के तहत खुलने वाले इन केंद्रों के लिए 40 प्रतिशत राशि देने पर राज्य सरकार ने सहमति दे दी है। शेष 60 प्रतिशत राशि केंद्र सरकार वहन कर रही है। महिला एवं बाल विकास विभाग ने इस योजना से संबंधित संकल्प जारी कर दिया है। एक केंद्र रांची, चतरा, दुमका, जामताड़ा, लातेहार, लोहरदगा, पलामू, सरायकेला, खरसावां एवं पूर्वी सिंहभूम तथा पश्चिमी सिंहभूम के जनजातीय बहुल क्षेत्रों में खुलेंगे। प्रत्येक केंद्र में एक सेविका एवं एक सहायिका की नियुक्ति होगी। इन इक्यानवे केंद्रों के संचालन पर प्रति वर्ष एक पॉइंट छः चार करोड़ रुपए खर्च होंगे। शुरू में इन केंद्रों के संचालन किराए के भवन में होगा। राज्य सरकार ने इनके भवन निर्माण के लिए अलग से प्रति आंगनबाड़ी केंद्र 12 लाख रुपए का प्रस्ताव केंद्र सरकार को भेजा है। इंडिया गठबंधन में पिछली बार से अलग होगी सीट शेयरिंग फार्मूला। झारखंड विधानसभा चुनाव नवंबर दिसंबर के दौरान होगा या इससे पहले जब भी हो, लेकिन राजनीतिक दलों ने कमर कस ली है। मुकाबला एनडीए बनाम इंडिया गठबंधन के बीच होगा। महासमर में दोनों ही गठबंधन के नेताओं ने अपनी अपनी आस्तीनें चढ़ा ली है। बता दें, भाजपा एनडीए के केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान और असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा को चुनावी अखाड़े में उतार दिया है। वहीं दूसरी ओर इंडिया गठबंधन अपना परिवार और बड़ा करने में जुटा है। इतना तय माना जा रहा है कि इंडिया गठबंधन में पिछली बार से सीट शेयरिंग फार्मूला अलग होगा। झामुमो कांग्रेस, राजद, वाम दल के साथ साथ कुछ और छोटे राजनीतिक दलों के साथ साझेदारी की योजना है। जाहिर तौर पर कुनबा बड़ा होगा तो हिस्सेदारी को लेकर भी बात होगी। बीजेपी ने कहा, घुसपैठियों को सरकार में खास दर्जा। भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल शाहदेव ने आरोप लगाया है कि हेमंत सरकार एक, दो और तीन में बांग्लादेशी मुस्लिम घुसपैठियों को खास दर्जा प्राप्त है। उच्च न्यायालय के आदेश के बावजूद राज्य सरकार इन घुसपैठियों को चिन्हित कर बाहर निकालने को ठोस कदम नहीं उठा रही। इस मुद्दे पर उच्च न्यायालय में शपथ पत्र भी उपायुक्त की जगह कनीय अभियंताओं दे रहे हैं। यह साफ दिखता है कि घुसपैठियों के मुद्दे पर राज्य सरकार तुष्टिकरण की आग में अंधी हो गई है। प्रतुल ने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी रोटी, माटी और बेटी की रक्षा के लिए संकल्पबद्ध है। सत्ता में आने पर वह हर प्रयास करेगी कि यह बांग्लादेशी घुसपैठिए इन आदिवासी बेटियों से ठग कर विवाह कर लव जिहाद, लैंड जिहाद और पॉलिटिकल जिहाद न कर पाए। राज्य सरकार के ही स्पेशल ब्रांच ने 2 जून 2023 को पत्र लिखकर इस बात को स्वीकारा था कि संताल के मदरसों में बड़े पैमाने पर मुस्लिम घुसपैठियों को ठहराया जाता है।
Jharkhand में मानसून सुस्त होने से सताएगी गर्मी। Jharkhand में मानसून के सुस्त पड़ने से अगले दो दिन गर्मी सता सकती है। मौसम साफ रहने और तीखी धूप गर्मी का एहसास करा सकती है। नम हवा के साथ धूप की तपिश उमस भी बढ़ाएगी। खासकर राज्य के उत्तरी भाग में इसका ज़्यादा असर देखने को मिल सकता है। मौसम विभाग के अनुसार 21 से आसमान में बादल छाएंगे और 22 जुलाई से रांची समेत पूरे राज्य में झमाझम बारिश होगी। मौसम विभाग के अनुसार राज्य के विभिन्न हिस्सों के अधिकतम तापमान में दो से चार डिग्री तक बढ़ सकता है। वहीं न्यूनतम तापमान भी सामान्य से एक डिग्री ऊपर चल रहा है। गुरुवार को रांची का अधिकतम तापमान 31.2 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं यह पिछले 24 घंटे की तुलना में करीब दो डिग्री अधिक है। खाद्यान्न के साथ नमक चीनी नहीं देने पर होगी कार्रवाई। Jharkhand राज्य खाद्य निगम के बुड्डू एवं तमाड़ में गोदाम और कई पीडीएस दुकानदारों का गुरुवार को औचक निरीक्षण किया गया। रांची जिला आपूर्ति पदाधिकारी सह जेएसएफसी के जिला प्रबंधक प्रदीप भगत ने तमाड़ में बलराम मुंडा एवं बुड्डू में प्रभु मुंडा के अलावा जय चाला महिला समिति की पीडीएस दुकान की जांच की। दुकानदारों को उन्होंने समय पर खाद्यान्न का उठाव कर लाभुकों को अनाज देते समय ही नमक एवं चीनी देने को कहा है। इससे पूर्व डीएसओ ने भंडारण और पंजी का मिलान किया। डीएसओ ने तमाड़ प्रखंड के डोर स्टेप डिलीवरी अभिकर्ता के वाहनों की भी जांच की। जिन वाहनों पर जन वितरण प्रणाली बड़े अक्षरों में लिखा अनिवार्य स्टिकर नहीं पाया गया, इस पर डीएसओ ने अभिकर्ताओं को फटकार लगाई है। बोकारो और दुमका से उड़ान जल्द। राज्य में रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम उड़ान के तहत केवल दो ही बोकारो और दुमका एयरपोर्ट लगभग तैयार हैं। इन दोनों एयरपोर्ट के लिए लाइसेंस लेने का आवेदन किया गया है। लाइसेंस मिलते ही दोनों एयरपोर्ट से उड़ान शुरू होगी। यह जानकारी airport authority of India Ranchi ने सूचना के अधिकार के तहत मांगी गई जानकारी के जवाब में दी है। जानकारी शशांक शेखर की ओर से मांगी गई थी। अथॉरिटी ने राज्य में चाकुलिया एयरपोर्ट के बारे में कहा है कि इसके कनेक्टिविटी शहरों में उड़ान के लिए कई प्रयास किए गए। कई एयरलाइंस इस दिशा में आगे आए, लेकिन कुछ भी तय नहीं हो सका है। वहीं डाल्टनगंज के चियाकी एयरपोर्ट, गिरिडीह, हजारीबाग में जमीन मामला और अन्य कारणों से कार्य आगे नहीं बढ़ सका है। मध्य अफ्रीका में फंसे मजदूरों को मिला वेतन। मध्य अफ्रीका के देश कैमरून में फंसे Jharkhand के 27 कामगारों के बकाया वेतन का भुगतान कर दिया गया है। cm Hemant Soren के हस्तक्षेप से हुए भुगतान के बाद लार्सेन एंड टुब्रो कंपनी आगे आई और अब इन कामगारों के भारत वापसी की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है।
कंपनी ने राज्य सरकार को भरोसा दिलाया है कि घर जाने वालों को वह सकुशल सात दिन में भारत वापसी कराएगी। श्रमिकों ने सोशल मीडिया पर एक पत्र जारी किया है। इसे सीएमओ के आधिकारिक सोशल मीडिया हैंडल पर भी साझा किया गया। इसमें लिखा है कि विनायक पावर द्वारा बकाया वेतन देने से इनकार करने के बाद एलएनटी कंपनी ने सभी के बकाया राशि का भुगतान किया है। मजदूरों ने भी माफी मांगते हुए कहा है कि बिना जाने भुगतान नहीं कराने का आरोप एलएनटी कंपनी पर लगाया गया था। Jharkhand के सभी जेलों में शुरू होगी टेलीमेडिसिन सुविधा। Jharkhand के सभी जेलों में टेलीमेडिसिन की सुविधा प्रारंभ की जाएगी। स्वास्थ्य विभाग की ओर से इसकी प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। सभी जेलों में टेलीमेडिसिन की व्यवस्था अविलंब सुनिश्चित कराने के लिए निदेशक प्रमुख स्वास्थ्य डॉक्टर चंद्र किशोर शाही ने राज्य के सभी सिविल सर्जनों को निर्देश दिया है। डॉक्टर शाही ने बताया है कि जेलों में टेलीमेडिसिन की सुविधा के बाद कैदियों को सामान्य चिकित्सा के लिए जेल से बाहर लाने की जरूरत नहीं होगी। जेल के अंदर ही मरीज को स्पेशलिस्ट और सुपर स्पेशलिस्ट चिकित्सकों से परामर्श की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। बता दें कि सर्वोच्च न्यायालय ने राज्य के सभी जेलों में टेलीमेडिसिन की सुविधा उपलब्ध कराने की अनुशंसा की है। मुख्य सचिव की ओर से दायर प्रति शपथ पत्र में राज्य में यह सुविधा अविलंब उपलब्ध कराने की बात कही गई है। Jharkhand के नौ जिलों में 10 अगस्त से फाइलेरिया रोधी अभियान। फाइलेरिया पर अंकुश लगाने के उद्देश्य से शुरू किए गए राष्ट्रव्यापी मास ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन अभियान का दूसरा चरण राज्य में 10 अगस्त से शुरू होगा। इस अभियान में राज्य के नौ जिलों चतरा, गोड्डा, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, हजारीबाग, जामताड़ा, पलामू, लातेहार, दुमका में तीन दवाओं का आईडीए राउंड चलाया जाएगा। एमडीए के सफल आयोजन को लेकर गुरुवार को आरसीएच में स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव अजय कुमार सिंह ने स्टेट टास्क फोर्स की बैठक की है। प्रधान सचिव ने स्पष्ट कहा है कि हर लाभार्थी को हर हाल में प्रशिक्षित स्वास्थ्य कर्मी के सामने ही दवा खिलाई जाए। इसके लिए उन्होंने अभियान की मॉनिटरिंग पर विशेष जोर देने की हिदायत दी है। मुख्यमंत्री ने रिम्स की पूर्ण विकास योजनाओं के लिए जानकारी। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने गुरुवार को रिम्स के पूर्ण विकास एवं विस्तार के लिए प्रस्तावित विभिन्न कार्य योजनाओं की जानकारी ली है। स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव अजय कुमार सिंह ने Jharkhand मंत्रालय में मुख्यमंत्री से मिलकर रिम्स के विकास को लेकर प्रस्तावित योजनाओं पर विस्तार से चर्चा की। मुख्यमंत्री ने कार्य योजना की बिंदुवार जानकारी लेते हुए विभागीय प्रधान सचिव को कई महत्वपूर्ण दिशा निर्देश भी दिए हैं। इस मौके पर मुख्यमंत्री के अपर मुख्य सचिव अविनाश कुमार भी उपस्थित थे। जहां पहले से शिक्षक वहीं दो दो शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति। Jharkhand में स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया में विवाद के बाद नवनियुक्त शिक्षकों की पदस्थापना में अनियमितता सामने आई है। स्कूलों में कई विषयों के शिक्षक पूर्व से कार्यरत हैं, वहीं उसी विषय के दो दो अन्य शिक्षकों की भी प्रतिनियुक्ति कर दी गई। राजधानी रांची के तीन सीएम स्कूल ऑफ एक्सीलेंस में अंग्रेजी विषय के एक एक पीजीटी शिक्षक के कार्यरत होने के बावजूद उसी विषय के दो दो अन्य पीजीटी नवनियुक्त शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति कर दी गई है।
रांची के टीवीएस स्कूल, जगन्नाथपुर जिला स्कूल और गर्ल्स स्कूल बरियातू में पूर्व से अंग्रेजी के एक एक शिक्षक कार्यरत हैं। इनके रहते ही अंग्रेजी के दो दो अन्य शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति कर दी गई है। सीएम स्कूल ऑफ एक्सीलेंस के लिए आए उनचालीस सौ आवेदन। झारखंड के 80 सीएम स्कूल ऑफ एक्सीलेंस और 325 प्रखंड स्तरीय आदर्श विद्यालयों के खाली पदों पर प्रतिनियुक्ति के लिए उनचालीस सौ शिक्षकों ने आवेदन किए हैं। इन शिक्षकों की 25 जुलाई से 29 जुलाई तक झारखंड एकेडमिक काउंसिल के सभागार में उन्मुखीकरण कार्यक्रम होगा। हर दिन दोनों पालियों में चार सौ सौ शिक्षकों का ओरिएंटेशन होगा। इसके बाद शिक्षकों का आवश्यकता आधारित मूल्यांकन लिया जाएगा। जे गुरुजी ऐप के माध्यम से ऑनलाइन मूल्यांकन होगा। इसमें सफल होने वाले शिक्षकों की ही प्रतिनियुक्ति सीएम स्कूल ऑफ एक्सीलेंस और प्रखंड स्तरीय आदर्श विद्यालयों में की जा सकेगी। इसके लिए शिक्षा विभाग के प्रभारी सचिव उमाशंकर सिंह ने एसओपी जारी कर दिया है। छात्रवृत्ति के लिए उपायुक्त जल्द पूरा करें सत्यापन प्रक्रिया। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग कल्याण मंत्री दीपक बिरुआ ने सभी उपायुक्तों को निर्देश दिया है कि विशेष अभियान चलाकर एक तय समय सीमा में छात्रवृत्ति वितरण के लिए सत्यापन की प्रक्रिया पूर्ण करें। शैक्षणिक सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस और पूर्व लंबित छात्रवृत्ति का भुगतान जल्द से जल्द पूर्ण करें। टीडब्ल्यूसी इसकी प्रतिदिन समीक्षा करे और हर दो दिन पर प्रगति से अवगत कराए। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन इस मामले को लेकर काफ़ी गंभीर हैं। बच्चों को छात्रवृत्ति जल्द से जल्द प्राप्त हो, यह उनकी प्राथमिकता है। इसको लेकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन लगातार समीक्षा भी कर रहे हैं। झारखंड विधानसभा का मानसून सत्र 26 जुलाई से। झारखंड विधानसभा का मानसून सत्र 26 जुलाई से शुरू होने जा रहा है। 2 अगस्त तक यह सत्र चलेगा। वहीं 29 जुलाई को चालू वित्तीय वर्ष का पहला अनुपूरक बजट पेश होगा। बता दें, अनुपूरक बजट पर 30 जुलाई को चर्चा की जाएगी। राज्यपाल ने इसके लिए मंजूरी दे दी है। धन्यवाद।